हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं निशा, Nisha Kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं आप सबके साथ सबकी फेवरेट rasmalai की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। बिल्कुल मार्केट जैसी rasmalai घर में इसलिए कैसे बनाते हैं आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो चलिए rasmalai बनाना स्टार्ट करेंगे। rasmalai बनाने के लिए हम सबसे पहले ले लेते हैं एक लीटर दूध। दूध को बॉयल होने देते हैं। rasmalai बनाने के लिए हमने पैकेट वाला लो फैट cow milk का यूज़ किया है। आप बफेलो मिल्क का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन परफेक्ट रिजल्ट के लिए हमें cow milk का यूज़ करना चाहिए। तो हम एक कटोरी ले लेते हैं। कटोरी में हम टू टेबल स्पून vinegar ले लेंगे। टू टेबल स्पून vinegar में हम टू टेबल स्पून पानी मिला लेंगे और उसे पतला कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारे मिल्क में भी अच्छे से बॉयल आ चुका है। हम एक मिनट के लिए दूध को ठंडा करेंगे, गैस को ऑफ कर देंगे। दूध को एक मिनट ठंडा करने के बाद हम vinegar को थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और दूध को चलाते जाएंगे। vinegar को हम एक साथ बिल्कुल नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा डालेंगे। और आप देख सकते हैं हमारा जो दूध है वो अच्छे से फट चुका है। हम एक पतीला लेंगे, पतीले पे हम एक स्ट्रेनर रख देते हैं। स्ट्रेनर में हम एक पतला कपड़ा लेंगे, कपड़ा रख देंगे और छेने को छान लेंगे। एक गिलास ठंडा पानी लेंगे। ठंडे पानी से हम सारे छेने को अच्छे से धुल लेंगे, जिससे जो भी vinegar का एक्स्ट्रा फ्लेवर होगा वो निकल जाएगा। और अच्छे से कपड़े के साथ हम छान लेते हैं। जब तक इस छेने में पानी की जो धार है वो निकल रही है तब तक हम छेने को छानते रहेंगे, दबाते रहेंगे, दबा दबा के अच्छे से छान लेंगे। आप देख सकते हैं अब पानी ड्रॉप में आने लग गया है, तब हम छेने को बाहर कर देंगे। एक बड़ी थाली लेंगे, थाली में हम छेने को रख देते हैं। तो छेना तो हमने तैयार कर लिया है। अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो एक कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में हम फिर से वन लीटर दूध ले लेंगे। लो फैट वाला cow milk का ही यूज़ किया है हमने। इसकी हम रबड़ी तैयार करेंगे। गैस की फ्लेम को हाई रखेंगे। हाई फ्लेम पे हम दूध को गाढ़ा होने देते हैं दस मिनट के लिए। और इधर हम दूसरी गैस में चाशनी तैयार कर लेते हैं। तो चाशनी बनाने के लिए हम एक पैन ले लेते हैं। पैन में हम वन कप Sugar ले लेंगे और जिस कप से हमने Sugar लिया है उसी कप से हम तीन कप पानी डाल देते हैं और चाशनी को अच्छे से बॉयल होने देते हैं।
तो चाशनी हमारी बॉयल हो रही है। इधर जो हमने 10 मिनट दूध को गाढ़ा होने के लिए रखा था उसे भी चेक कर लेंगे। हाफ टेबल स्पून इलायची पाउडर डाल देते हैं। 3 से 4 ड्रॉप हमने येलो फूड कलर के डाल दिए हैं। तो फ्रेंड्स, इसी स्टेज पे हमने हाफ कप Sugar भी डाला है, बट शूट करना मैं भूल गई हूँ, तो आप भी ज़रा ध्यान दीजिएगा। इस स्टेज पे हमें Sugar भी ऐड करना है और थोड़े से कटे हुए आलमंड्स डाल देते हैं। हाफ टेबल स्पून केवड़ा water डाल देंगे, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा हमारी रसमलाई में। अच्छे से मिक्स करेंगे और 2 मिनट के लिए हम पका लेते हैं। तो आप देख सकते हैं 2 मिनट पकाने के बाद हमारी रबड़ी बिल्कुल परफेक्ट तैयार हो चुकी है। थोड़ी सी रबड़ी को हम पतला ही रखेंगे, बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करेंगे। तो गैस को हम ऑफ कर देते हैं और साइड में रखते हैं रबड़ी को। तो रबड़ी भी हमारी बिल्कुल तैयार है। और अब चलते हैं छेने की तरफ। तो छेने को हम कपड़े से बाहर कर देंगे, थाली में हम निकाल लेते हैं और अच्छे से तोड़ लेते हैं। आप देख सकते हैं छेने में हमारे थोड़ा सा मॉइस्चर है, अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे बिल्कुल मक्खन की तरह हम soft कर लेते हैं। 3 से 4 मिनट हमने छेने को soft किया है। तो आप देख सकते हैं हमारा जो छेना है अच्छे से soft हो चुका है। 1 tbsp Corn flour डाल देते हैं। कॉर्नफ्लोर को भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे 1 मिनट के लिए। कॉर्नफ्लावर को भी हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। एक बॉल सा हमने छेने का तैयार कर लिया है। अब हम छेने से छोटे-छोटे बॉल तैयार करेंगे। तो आप देख सकते हैं छेने से हमने 10 बॉल तैयार किए हैं। बॉल को हम हाथों से चिकना करेंगे और टिक्की जैसा हाथों से दबा के हम बना लेंगे। सेम प्रोसेस के साथ हम सारे बॉल्स तैयार कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं हमने छेने के सारे बॉल्स तैयार कर लिए हैं। इधर चाशनी में भी बॉयल आने लग गया है। तो सारे छेने हम चाशनी में डाल देते हैं और पकने देते हैं। गैस की फ्लेम को हम लो टू मीडियम रखेंगे और थोड़ा सा लीड लगा देते हैं। लीड को हम थोड़ी सी ओपन भी रखेंगे, खुला रखेंगे, बिल्कुल ढक के नहीं रखना है पूरा हमें। और 5 मिनट के बाद हम चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं हमारे जो बॉल्स हैं छेने के, सारे बॉल्स अच्छे से पक रहे हैं।
और साइज में भी डबल हो चुके हैं। एक बार पलट देते हैं हम सारे बॉल्स को, फिर से ढक देते हैं पाँच मिनट के लिए और पका लेते हैं। पाँच मिनट हो चुके हैं, फिर से चेक कर लेते हैं। छेने को हमने लगभग दस मिनट के लिए पकाया है। गैस को ऑफ कर देते हैं। हमारे छेने बिल्कुल परफेक्ट पक चुके हैं। छेने को हम एक बाउल में ट्रांसफ़र करेंगे। तो बाउल में हम सबसे पहले आठ से दस आइस क्यूब्स ले लेते हैं। उसके बाद हम छेने की चाशनी को पहले ट्रांसफ़र करेंगे बाउल में, फिर हम छेने भी डाल देते हैं। बिल्कुल गर्म चाशनी के साथ छेने को बिल्कुल नहीं छोड़ना है। नॉर्मल पानी में डाल देते हैं छेने को, जिससे कि इसका शेप परफेक्ट बना रहे। तो आप देख सकते हैं मैंने छेने को नॉर्मल पानी में ट्रांसफ़र कर दिया है। इसे पाँच मिनट के लिए हम रेस्ट में रखेंगे। पाँच मिनट के बाद हम एक बाउल लेते हैं और सारे छेने को एक एक करके थोड़ा सा निचोड़ेंगे और बाउल में ट्रांसफ़र करेंगे। छेने को हम अच्छे से निचोड़ेंगे जिससे कि इसका रस निकल जाए और जो हम रबड़ी डालेंगे छेने में उसे अच्छे से एब्जॉर्ब कर सके। तो आप देख सकते हैं मैंने सारे छेने को बाउल में ट्रांसफ़र कर दिया है। तो बाउल थोड़ा छोटा पड़ रहा था इसलिए मैंने बाउल चेंज किया है। थोड़े से बादाम से गार्निश कर देते हैं। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, बिल्कुल परफेक्ट हमारी रसमलाई बिल्कुल तैयार है। एक रसमलाई को मैं कटोरी में निकाल लेती हूँ और आपको कट करके दिखाती हूँ कि कितने soft हमारी रसमलाई बनके तैयार हुई है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही soft हमारी रसमलाई बनके तैयार हो चुकी है। इसे आप परफेक्ट रिजल्ट के लिए पाँच घंटे के लिए रेस्ट में रखिए, उसके बाद सर्व करिएगा। खाने में बहुत ही टेस्टी है, एक बार आप भी ट्राई करिए। आपको मेरी वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।